अस्सलाम वालेकुम। अच्छा भाई, टॉपिक का नाम है Nerve Impulse, जो कि बहुत आसान और सिंपल सा टॉपिक है। Nerve Impulse बेसिकली इंफॉर्मेशन है स्टिमुलस की। कोई जो भी जो बॉडी के अंदर चेंज आता है उस चेंज की जो इंफॉर्मेशन है आप उसको Nerve Impulse का नाम देते हैं, जो ट्रांसमिटेड होती है रिसेप्टर से सेंट्रल नर्वस सिस्टम, और सेंट्रल नर्वस सिस्टम से कहाँ जाती है बेटा, इफेक्टर की तरफ। तो ऐसी इंफॉर्मेशन जो स्टिमुलस की किसी भी चेंज की इंफॉर्मेशन आप उसको नाम दे सकते हैं, देयर को Nerve Impulse है। हम इसको एक और तरह से डिफाइन करते हैं। ये वेव है इलेक्ट्रोकेमिकल चेंजेस, जो इलेक्ट्रोकेमिकल चेंजेस की वजह से वेव बनती है जो रन करती है along the length of the neuron. तो न्यूरॉन के ऊपर चलने वाली ऐसी वेव को नाम दिया जाता है, they are called Nerve Impulse है। ये जो वेव है इस दौरान जब ये बनती है, इस दौरान होता क्या है, इस दौरान केमिकल रिएक्शंस होते हैं और मूवमेंट ऑफ आयंस होते हैं, और किसके दरमियान होते हैं, अक्रॉस द न्यूरिलीमा, जो न्यूरॉन की मेम्ब्रेन के ऊपर केमिकल रिएक्शंस का होना और मूवमेंट ऑफ आयंस का होना, इन चीज़ों की वजह से वेव बनती है, उसको इलेक्ट्रोकेमिकल चेंजेस कहते हैं, जो कहाँ पे रन कर रही है, along the length of neuron. Basically ये वेव का नाम क्या है, इसको Nerve Impulse कहते हैं, या आप कह सकते हैं किसी भी चेंज या स्टिमुलस की इंफॉर्मेशन को क्या कहते हैं, जो रिसेप्टर से सेंट्रल नर्वस सिस्टम से इफेक्टर की तरफ जाती है, आप इसको Nerve Impulse का नाम देते हैं। अब जितना भी इलेक्ट्रोकेमिकल रिएक्शंस होगा या जितने भी आयंस मूव करेंगे, जितना भी इलेक्ट्रिकल वर्क होगा, अब इसको इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल का नाम देंगे। मतलब कि इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल को रिप्रेजेंट किया जाता है स्टोर्ड एनर्जी, जो कैसे प्रोड्यूस होती है, सेपरेशन होने से चार्जेस के थ्रू आप बैरियर। तो पूरी मेम्ब्रेन के ऊपर जो चार्जेस हैं उनकी सेपरेशन होना, उनकी जो मूवमेंट होना, उस दौरान जो प्रोड्यूस होती है स्टोर्ड एनर्जी, आप उसको इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल कहते हैं, या इलेक्ट्रिकल वर्क को आप इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल कहते हैं। अब देखते हैं मैं कैसे Nerve Impulse को बनाता हूँ। सबसे पहले ये देखते हैं कौन से चार्ज हैं जिनकी मूवमेंट की वजह से सब कुछ ये होगा। एक होगा पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज जो कि एक्ट करते हैं सेपरेटिंग बैरियर, जो किसके ऊपर काम करे बेटा, एक बैरियर के ऊपर जिसका नाम है प्लाज्मा मेम्ब्रेन ऑफ न्यूरॉन। तो न्यूरॉन के जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है उसके ऊपर पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज का मूव करना और उसके थ्रू जो एनर्जी का प्रोड्यूस होना इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल है, और उसकी वजह से मूवमेंट की वजह से जो वेव प्रोड्यूस होती है आप उसको नाम देते हैं, they are called Nerve Impulse है। चले अब देखते हैं, अगर आपकी बॉडी में कोई Nerve Impulse नहीं चल रही, आपका बॉडी इस वक्त रेस्ट की हालत में है, कोई चीज़ आपने टच नहीं की, उस वक्त जो कंडीशन होती है आप उसको कहते हैं Resting Membrane Potential, या आप इसको कहते हैं RMP. जब कोई भी न्यूरॉन के ऊपर Nerve Impulse नहीं चल रही उस वक्त आप कौन से कंडीशन में होते हैं, नॉन कंडक्टिव स्टेट पे होते हैं, और नॉन कंडक्टिव स्टेट का नाम क्या है बेटा, RMP, मतलब Resting Membrane Potential है। इस दौरान मेम्ब्रेन के ऊपर क्या आपको नजर आता है, बाहर पॉजिटिव चार्ज नजर आता है और अंदर नेगेटिव चार्ज, मतलब कि मोर पॉजिटिव इलेक्ट्रिकल होगा आउटसाइड देन इनर साइड, और अंदर क्या होगा, मोर नेगेटिव होगा इलेक्ट्रिकली इनर देन आउटसाइड। इस दौरान कितना मिली वोल्ट होगा, कितना वोल्टेज होगा मेम्ब्रेन का, माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट होगा, या आप कह सकते हैं minus zero point zero seven volt होगा। ये वो कंडीशन है जब कोई भी चेंज आपको नज़र नहीं आता, जब Nerve Impulse नहीं चल रही, जब आपकी बॉडी कंडीशन रेस्ट की हालत में है, तो बेटा वो कौन से होगा, RMP की कंडीशन होगी। अब इस RMP को बनाने वाले कुछ फैक्टर्स हैं जिन्होंने पॉजिटिव चार्ज बाहर रखना है और नेगेटिव चार्ज अंदर रखना है। सबसे पहले फैक्टर का नाम है sodium potassium ions. Sodium potassium ions क्या है? ये आयंस मेंटेन करते हैं RMP को। सोडियम आयंस याद रखना टेन फोल्ड, दस गुना ज्यादा concentration outside than inside the membrane. ये बाहर आपको सारा जो पॉजिटिव चार्ज नजर आ रहा है ना, उसकी रीजन क्या है, सोडियम आयन बाहर टेन फोल्ड ज्यादा होता है। अंदर कौन सा आयन होता है, पोटेशियम आयन थर्टी फोल्ड, तीस गुना ज्यादा होता है, हायर होता है इनसाइड देन आउटसाइड। बाहर भी होता है पर अंदर पोटेशियम तीस गुना ज्यादा है और बाहर सोडियम दस गुना ज्यादा है। अब होता यह कि इस मेम्ब्रेन के ऊपर एक पंप है, सोडियम पोटेशियम पंप, जिसका काम है कि जो पोटेशियम बाहर है उसको अंदर भेजते रहना और अंदर जो सोडियम है उसको बाहर भेजते रहना, क्योंकि सोडियम बाहर होता है और पोटेशियम अंदर आता है ताकि RMP मेंटेन रह सके। तो ये ट्रांसपोर्ट करता है आयंस को अगेंस्ट द ग्रेडियंट। कैसे मेरे बच्चे? By using of energy ATP. अब कैसे अंदर भेजेगा और कैसे बाहर भेजेगा? ये मेरे बच्चे जो पंप है दो पोटेशियम आयन को एक्टिवली एनर्जी लगाकर इनसाइड मेम्ब्रेन भेजेगा, उसी दौरान तीन सोडियम आयंस को पंप करेगा आउट, तो तीन सोडियम बाहर चले जाएंगे और दो सोडियम अंदर आ जाएंगे। यही तो मैंने कहा था कि पोटेशियम आयंस अंदर ज़्यादा होता है और सोडियम आयंस बाहर ज़्यादा होता है। यही वजह है कि इनसाइड आपको ज़्यादा नेगेटिव नज़र आता है, जो कि कितना मिली वोल्ट होता है बेटा, माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट होता है, और अंदर ज़्यादा नेगेटिव है as compare to outside of the plasma membrane of nerve cell है। अब मैं आपको ज़रा इसकी रेशियो बता देता हूँ। सोडियम आयंस इनसाइड कितना है, फिफ्टीन मिली मोल पर लीटर है, बाहर कितना वन फोर्टी फाइव है। पोटेशियम आयन अंदर कितना वन फिफ्टी और बाहर कितना फाइव मिली मोल पर लीटर है। और नेगेटिव आयंस अंदर कितने होते हैं वन फिफ्टी सिक्स और बाहर कितने बेटा थर्टी है। तो आप देख सकते हैं पोटे-, सोडियम बाहर ज़्यादा है और नेगेटिव आयंस बाहर कम है। नेगेटिव आयंस अंदर ज़्यादा है इसलिए अंदर नेगेटिव चार्ज है, पोटेशियम आयंस भी अंदर ज़्यादा और सोडियम आयंस अंदर क्या होते हैं, कम होते हैं। अब दूसरी चीज़, अंदर नेगेटिव रखना बाहर पॉजिटिव रखने के लिए नेगेटिव ऑर्गेनिक आयंस है, मतलब कि many large organic compound present होते हैं in both side of plasma membrane of neuron. Neuron की जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है दोनों तरफ आपको ऑर्गेनिक कंपाउंड नजर आते हैं। पर याद रखना वो ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स कौन से हैं, प्रोटीन हो सकते हैं, अमाइनो एसिड हो सकते हैं, आरएनए, एसओ फोर और पीओ फोर है। पर यह भी आपने याद रखना कि negative ions much more inside होते हैं द मेम्ब्रेन देन आउटसाइड। तो ज़्यादा आपको नेगेटिव जो आयंस है ये सारे के सारे अंदर ज़्यादा नज़र आते हैं नेगेटिव वाले एज कम्पेयर टू आउटसाइड, जिस वजह से हम कहते हैं।
Where they are only in negligible concentrated, के बाहर आपके ना होने के बराबर होते हैं। ज़्यादा नेगेटिव आयंस आपको कहाँ नजर आते हैं बेटा? इनसाइड, जिस वजह से अंदर नेगेटिव चार्ज होता है और बाहर पॉजिटिव चार्ज होता है। आखिरी फैक्टर है चैनल प्रोटीन, आप इसको गेट का नाम देते हैं। प्लाज्मा मेम्ब्रेन बेसिकली न्यूरॉन की इम्परमिएबल हर आयंस के लिहाज से, कोई भी आयन ना अंदर जा सकता है ना बाहर जा सकता है, ना बाहर से अंदर ना अंदर से बाहर, सवाए पोटेशियम आयंस के। ये ना मेम्ब्रेन के ऊपर गेट होते हैं और वो गेट किसके? पोटेशियम गेट हैं जो कि परमिएबल है पोटेशियम के लिहाज से। जो पोटेशियम अंदर थे ना अंदर, तो आपने कहा सर ये तो पॉजिटिव चार्ज रखता है तो अंदर तो नेगेटिव होना चाहिए, ये पोटेशियम भी बाद में अंदर से बाहर जाना स्टार्ट हो जाता है डिफ्यूजन के प्रोसेस से। इसी वजह से इनसाइड अंदर वाला बिकम मोर नेगेटिव, अंदर बहुत ज़्यादा नेगेटिव हो जाता है और बाहर क्या होता है एज कंपेयर टू पॉजिटिव होता है। ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन ऑफ न्यूरॉन की कंडीशन बताई है। इस दौरान कोई भी इंपल्स, कोई भी मैसेज नहीं चल रहा, नॉन कंडक्टिंग न्यूरॉन को पोलराइज स्टेट कहा जाता है, जो कि minus zero point zero seven volt कह लें या माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट कह दें। अगर यहाँ पे कहते हैं फॉर एग्जांपल ये फिंगर है, कोई मैसेज नहीं चल रहा तो ये RMP है। जैसे मैंने यहाँ पे टच किया तो यहाँ से मैसेज चलना स्टार्ट हुआ, इसका मतलब ये RMP से क्या बन जाएगा, Action Membrane Potential बन जाएगा। पर ये ज़रा सा जो टच है ये बेटा आप कहते हैं इसको थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी, मतलब जो RMP है ये मेंटेन रहती है, अनडिस्टर्ब रहती है। और अगर देखा जाए कोई भी स्टिमुलेट करेगा, सफिशिएंट स्टिमुलस चाहिए, कम से कम चेंज चाहिए, और ऐसे कम से कम चेंज को नाम देते हैं जो RMP को चेंज कर दे, Nerve Impulse को बना दे, बड़ा आप उसको कहते हैं थ्रेशोल्ड स्टिमुलस का नाम देते हैं, जिसकी वजह से क्या बनता है बेटा, AMP, action membrane potential. जैसे आप कहते हैं ये सर अभी तक फिंगर से कोई मैसेज ब्रेन तक नहीं गया, कोई Nerve Impulse नहीं बने, ये RMP है। जैसे मैंने टच किया तो मैसेज यहाँ से गया ब्रेन तक के यहाँ पे कोई चीज़ टच हुई है, तो जब ये मैसेज चल रहा था उस वक्त कौन सी स्टेट है बेटा, Action Membrane Potential है। तो ये बड़ा आसान और सिंपल सा टॉपिक था जो कि as a MDCAT, Balochistan board, KPK board, federal board, हर एक बोर्ड के लिहाज से आप इसको लिख सकते हैं और एज इट इज़ लिखिएगा, इंशाल्लाह आपके नंबर नहीं कटेंगे। जज़ाकल्लाह खैर।